हेलो दोस्तों, देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हम लोग सॉल्व कर पाते हैं। काफ़ी कम समय लेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करते समय। The product of three integers L M N is minus one hundred seventy five, which of the following must be negative. अब इस गिवन ऑप्शन में हमें बताना है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है जिसकी वैल्यू 100 परसेंट निगेटिव आएगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ दिया which of the following must be negative, मतलब इसमें से कौन सा, ये जरूरी है, बिल्कुल 100 परसेंट जरूरी है कि वो निगेटिव ही वैल्यू होगा, पॉजिटिव नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ को देखते हुए हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले दे रखा है एल एम एन का product, L into M into N का product is equal to minus seven one hundred seventy five. अब ध्यान से समझिएगा दोस्तों कि माइनस वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव यानी कि माइनस साइन, यानी माइनस साइन तभी पॉसिबल हो पाएगा जब इन तीनों में से कोई एक का वैल्यू जो होगा निगेटिव होगा, कोई एक का वैल्यू। ध्यान से समझिएगा दोस्तों, या तो एल का वैल्यू निगेटिव होगा, या एम का वैल्यू निगेटिव होगा, या फिर एन का वैल्यू निगेटिव होगा। किसी एक का अगर वैल्यू निगेटिव होगा बाकी दो पॉजिटिव होगा तो माइनस में ये वैल्यू आएगा। ठीक है, अब दूसरा केस ये देख सकते हैं कि दो, दो, किसी दो का वैल्यू अगर निगेटिव होता है तो जो फाइनल वैल्यू होगा वो हमेशा पॉजिटिव आएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा मल्टीप्लीकेशन के बाद, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। अब ये पॉसिबिलिटीज बनता है कि तीनों का अगर वैल्यू निगेटिव होगा तब ये निगेटिव आ सकता है, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होगा लेकिन आखिरी में जाकर फिर माइनस आ जाएगा। तो दो पॉसिबिलिटीज हो रहा है, या तो तीनों की वैल्यू आप निगेटिव मान के चलो, या फिर तीनों में से किसी एक की वैल्यू निगेटिव मान के चलो। ये दो पॉसिबिलिटीज आपके सामने बन रही है, कोई भी मान के चलोगे आपका आंसर करेक्ट आने वाला है। तो हम लोग क्या मान लेते हैं कि तीनों में से किसी एक की वैल्यू निगेटिव है, तो एल एम एन आपके पास तीन नंबर है, तीन इंटीजर्स है, इसमें से आप एम को निगेटिव मान लेते हैं। ठीक है, एम को क्या कर, मान लेते हैं, निगेटिव वैल्यू मान लेते हैं। चलिए ठीक है, तो एम को आप जब निगेटिव वैल्यू मानिएगा तो जब मल्टीप्लिकेशन होगा तो एल इंटू माइनस का एम इंटू एन करते हैं तो हमेशा माइनस एल एम एन आएगा। ये बात तो क्लियर हो गया ना दोस्तों, ये बात तो क्लियर हो गया। चलिए ये बात क्लियर है। अब यहाँ पर ऑप्शन की तरफ चेकआउट करते हैं, क्योंकि ये ऑप्शन के बेसिस पर ही बनने वाला है क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन से डायरेक्ट समझ में आ जाएगा। L minus M minus N यहाँ दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटीज बनता है, यहाँ क्या निगेटिव वैल्यू आएगा, निगेटिव वैल्यू आएगा या पॉजिटिव वैल्यू आएगा, ये कैसे कंफर्म होगा। यहाँ कह रहा है क्वेश्चन में, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, क्वेश्चन को भी अच्छे से समझना है दोस्तों, क्योंकि ये पूरा का पूरा क्वेश्चन पर ही डिपेंड करता है। ठीक है, which of the following must be negative पूछ रहा है, कौन सा मस्ट बी निगेटिव है, मस्ट बी निगेटिव होना चाहिए। तो क्या पॉसिबिलिटीज है L minus M minus N की क्या पॉसिबिलिटीज है, मस्ट भी निगेटिव होगा या फिर पॉजिटिव होने का भी चांसेस है। अगर पॉजिटिव होने का चांसेस है तो मस्ट तो नहीं लगेगा, तो ये तो पॉसिबिलिटी नहीं बनेगी। तो अगर मान के चलते कि एल का मान इतना बड़ा है कि एम और एन को भी घटाने पर पॉजिटिव वैल्यू आ रहा है, तो ये तो पॉसिबिलिटीज है ना कि पॉजिटिव पॉसिबल तो है ना कि पॉजिटिव कहीं ना कहीं आ सकता है। जहाँ भी पॉसिबिलिटीज बन रही है कि पॉजिटिव आ सकता है, मस्ट भी निगेटिव नहीं होगा, तब तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं, तो ये ऑप्शन तो सही हो नहीं सकता, क्योंकि अगर एल की वैल्यू बहुत बड़ा है तो एम और एन को घटाइएगा फिर भी पॉजिटिव आ सकता है, तो ये तो पॉसिबिलिटीज बन नहीं रहा है, ठीक है। तो ये, ये, ये तो करेक्ट आंसर होगा नहीं। अगर अकॉर्डिंग टू यहाँ अगर हमने माना है उस बेसिस पर भी चेक करें तो एल माइनस अब माइनस का एम हमने माना था, अब माइनस का एन, तो ये तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो एल प्लस एम हो जाएगा, अब माइनस का एन होगा, तो एल प्लस एम की वैल्यू ज़्यादा बड़ा होगा एन से तो पॉजिटिव वैल्यू आएगा, तो कहीं ना कहीं तो पॉसिबिलिटीज पॉजिटिव का बन रहा है ना, तो मस्ट तो लग रहा ही नहीं। जबकि यहाँ दे रखा है क्वेश्चन में कि which of the following must be negative, मतलब इसमें से कौन सा निगेटिव निश्चित होगा ही होगा, ठीक है, निश्चित होगा ही, निश्चित है कि वो निगेटिव ही होगा, लेकिन यहाँ निश्चित नहीं है दोस्तों, यहाँ पॉजिटिव की भी चांसेस है और निगेटिव की भी चांसेस है, तो ये तो आंसर होगा नहीं दोस्तों। अब अगला ऑप्शन की बात करते हैं, ऑप्शन नंबर बी का L plus M plus N की बात करते हैं, तो ये तो ती-, तीनों का तीनों तो प्लस में ही है दोस्तों, तीनों का तीनों प्लस में, अगर एक को आप माइनस भी मान के चल रहे हो तभी एल प्लस एन की वैल्यू बड़ा होगा तो एम घटेगा भी, तब भी पॉजिटिव आने का तो चांसेस बन रहा है ना दोस्तों, तो यहाँ भी पॉजिटिव आने का चांसेस बन रहा है, तो ये भी नहीं हो सकता। अब एल प्लस एम बटे में एन है तो एल माइनस एम माने हमने मान लिया है कि एम निगेटिव है तब भी अपॉन एन कर लेते हैं, तो अगर एम की वैल्यू एल से छोटी होगी तो यहाँ तो वैल्यू ऊपर में पॉजिटिव आएगा और नीचे में भी वैल्यू पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव पॉजिटिव डिवाइड होगा तो पॉजिटिव आने का तो प्रोबेबिलिटी बन रही है, यानी यहाँ भी चांसेस है कि पॉजिटिव वैल्यू आएगा ही आएगा। अब जो लास्ट ऑप्शन है डी ऑप्शन, अब इसको देख लेते हैं। अब तो ये करेक्ट आंसर होगा ही होगा क्योंकि चार में से तो एक सही होना चाहिए। तो एल एम अपॉन एन है, यहाँ पर एल एम अपॉन एन है, आप एम को माइनस मान के चल रहे थे तो एम को माइनस मान के ही चलेंगे, तो एल इंटू माइनस का एम करते हैं, एल इंटू माइनस का एम करते हैं, बटे में एन करते हैं। तो अब ऊपर वाला तो वैल्यू पक्का है कि निगेटिव आएगा क्योंकि एक नंबर माइनस एक नंबर प्लस है, तो माइनस एल एम हो जाएगा बटे में एन। अब कभी भी माइनस नंबर में डिवाइड करते हैं तो माइनस ही आने वाला, यानी निगेटिव आने वाला, तो पॉजिटिव का इसमें कोई चांस नहीं है, इस एक्सप्रेशन में पॉजिटिव का कोई चांस बन ही नहीं रहा है। अगर आप तीनों का तीनों निगेटिव मानिएगा तब भी निगेटिव ही आने वाला है दोस्तों। देखिए माइनस एल माइनस एम कर लेते हैं, अब बट्टे में माइनस एन करते हैं, ठीक है दोस्तों, माइनस एल और माइनस का एम अपन में एन करते हैं और इन दोनों में मल्टीप्लिकेशन है, मतलब कि minus L into minus M करते हैं तो प्लस एल एम आ जाता है, ये प्लस एल एम आता है। अब बटे में क्या आएगा, माइनस एन आएगा, और जब भी डिवाइड करोगे तो निगेटिव वैल्यू आएगा। तो इस पे मस्ट भी लागू हो रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर डी पर मस्ट लागू हो रहा है, बाकी तीनों ऑप्शन पे मस्ट लागू नहीं हो रहा है। तो ये निश्चित है कि एल एम अपॉन एन जो है इसकी वैल्यू हमेशा हमेशा निगेटिव ही आने वाला, पॉजिटिव नहीं आएगा अकॉर्डिंग टू गिवन क्वेश्चन। तो यहाँ से फाइनली आप आंसर कर सकते हो कि ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट होगा। तो ये काफ़ी लॉजिकल क्वेश्चन था, केवल थोड़ा लॉजिक का यूज करना था और क्वेश्चन को सॉल्व करना था दोस्तों, बाकी कुछ नहीं है। आशा करता हूँ कि आपको ये सॉल्यूशन समझ में आई होगी। धन्यवाद।